hello guys, मैं हूं paras और आप देख रहे हैं aarti education। दोस्तों, आज की इस video में हम पीएच स्केल किसे कहते हैं इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। हमने एक ये पीएच स्केल बनाया है और ये पीएच स्केल के अलावा जो इससे संबंधित वस्तुएं होती है जिसके अंदर ये नीला लिटमस पेपर है, ये लाल लिटमस पेपर, ये ph strip और ये एक विलयन का घोल है, यानी कि ये शुद्ध पीने का पानी है, इसे हम विलयन बोल सकते हैं। इसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे, पहले हम ये जान लेते हैं कि पीएच स्केल किसे कहते हैं। पीएच स्केल का इस्तेमाल किसी पदार्थ की अम्लता या क्षारीयता को जांचने के लिए होता है। अर्थात पीएच स्केल वह पैमाना होता है जो किसी पदार्थ की अम्लता या क्षारीयता को उसके विलयन में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता के आधार पर व्यक्त करता है। मतलब किसी विलयन के अंदर हाइड्रोजन आयन कितने हैं उस पर डिपेंड करता है कि वो विलयन अम्ल होगा या क्षारीय होगा, जो कि हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता के आधार पर व्यक्त करता है, जिसे कि हम पीएच स्केल से नापते हैं। पीएच स्केल की खोज वैज्ञानिक सोरेनसन है, उन्होंने की थी। और पीएच स्केल की जो सीमा होती है, जिसे हम परास भी कहते हैं, वो होती है जीरो से लेकर चौदह के बीच में होती है। अब हम बात करते हैं कि pH का पूरा नाम क्या है। pH का पूरा नाम होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, जो कि एक रसायन विज्ञान का शब्द होता है। मतलब किसी विलयन में हाइड्रोजन की शक्ति कितनी है उस पर डिपेंड करेगा कि वो अम्ल होगा या क्षारीय होगा। अब बताते हैं कि पीएच स्केल कितने प्रकार के होते हैं। किसी भी pH मान को हम तीन प्रकार से डिसाइड कर सकते हैं। जैसे कि किसी पदार्थ का अगर pH सात से कम है, यानी कि ये सात से कम होगा तो वो अम्ल होगा, जो कि अम्लीय pH है। जिन पदार्थों का pH सात से ज़्यादा है, यानी कि इस तरफ वो होगा क्षारीय pH, और जिन पदार्थों का pH सात ही होता है वह उदासीन pH होती है। ये अपना पीएच स्केल है कि कोई वस्तु अगर ना, ना तो अम्लीय है और ना ही क्षारीय है, उदासीन वस्तु है, उसका pH मान हमेशा सात होगा। अब हम बढ़ते हैं कि जैसे कोई वस्तु अगर सात पॉइंट से छः पर आती है तो उसका मान है ना अम्लीय ज़्यादा होगा, फिर पाँच पे उसका अम्लता का मान और बढ़ता जाएगा, फिर चार वाले पॉइंट पे और ज़्यादा होगा, ऐसे करते करते एक वाले पॉइंट पे अम्लता का मान सबसे अधिक होगा और यहाँ तक तो बिल्कुल सबसे ज़्यादा होगा। बल्कि सात वाले पॉइंट से अगर हम ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो सात से आठ नंबर पे आएंगे तो क्षारीयता का मान बढ़ेगा, फिर नौ नंबर पे आएंगे तो क्षारीयता का मान और बढ़ेगा, और ऐसे करते करते चौदह पे क्षारीयता का मान सबसे ज़्यादा होगा। मतलब सात से कम आएंगे तो अम्लता का मान बढ़ता जाएगा, नंबर घट रहे हैं लेकिन अम्लता का मान बढ़ता जाएगा। मतलब छः नंबर पे कोई वस्तु है जिसका अम्ल का मान है ना दो वस्तु से कम होगा, मतलब दो नंबर की जो अम्लता है ना वो छः से ज़्यादा होगी। बल्कि इसके अंदर ऐसा है कि ये कम है, फिर ये ज़्यादा है, फिर ये ज़्यादा है, फिर ये ज़्यादा, मतलब इस तरह बढ़ेंगे तो क्षारीयता बढ़ेगी और इस तरह बढ़ेंगे तो अम्लता बढ़ती जाएगी। और सातवें नंबर पर जो कोई भी वस्तु होगी वो उदासीन होगी। मतलब उसके अंदर वस्तु में ऐसा होता है कि उदासीन पॉइंट पे अम्लता और क्षारीयता दोनों का मान बराबर होता है, और इस वजह से दोनों बराबर होने की वजह से वो वस्तु ना तो अम्लीय होती है और ना ही क्षारीय होती है, और वो उदासीन होती है और इसी को हम पीएच स्केल कहते हैं। अब हम बात करते हैं कि पीएच मीटर का उपयोग क्यों किया जाता है। पीएच मीटर का सबसे बड़ा लाभ यह है कि इसके माध्यम से किसी द्रव की गुणवत्ता को परखा जाता है। जैसे ये पानी है या किसी हैंडपम्प कुएं का पानी है या कोई पीने की कोई ड्रिंक वगैरह या ठंडा है या और भी कई सारी वस्तुएं हैं जिसको हम पीते हैं, उसका पीएच मान हम ज्ञात कर सकते हैं। जैसे कि कोई मिट्टी है, मिट्टी की जांच करवाते हैं तो उसका भी हम पीएच कैसे ज्ञात करते हैं, वो खाने की वस्तुएं हैं। इसके अलावा जो मछली घर होता है उसमें भी जो पानी होता है उसमें पीएच मीटर का उपयोग करते हैं ताकि ख़राब पानी अगर होता है या उसका पीएच अगर ऊपर नीचे होता है तो पानी ख़राब होने की वजह से मछलियाँ मर जाती है, इसीलिए उसका पीएच ज्ञात करना ज़रूरी होता है। अब हम बात करते हैं कि कई वस्तुओं का जो पीएच है हमें पहले से ही मालूम होता है, जो कि ये है, ये इधर सारी वस्तुएं अम्लीय हैं, ये उदासीन वस्तुएं हैं और ये क्षारीय वस्तुएं हैं। अब इनके पीएच का मान हम देख लेते हैं। जो दूध का जो पीएच मान होता है वो होता है छः पॉइंट चार, सिरके का पीएच मान तीन होता है, नींबू का पीएच मान दो पॉइंट चार होता है, टमाटर का पीएच चार पॉइंट पाँच होता है, अम्ल वर्षा का जो मान होता है वो होता है पाँच, अंगूर का पीएच मान होता है वो तीन पॉइंट पाँच से लेकर चार पॉइंट पाँच तक होता है, आलू का पीएच मान चार पॉइंट तीन से चार पॉइंट नौ होता है, मानव मूत्र जो कि यूरिन होता है उसका पीएच मान चार पॉइंट आठ से लेकर आठ पॉइंट चार तक होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड इसका मान एक होता है और H two S O four का मान भी एक ही होता है। अब हम बात करते हैं उदासीन पदार्थों की। उदासीन में शुद्ध जल का मान भी सात होता है और नमक का जो पीएच होता है वो भी सात होता है। अब बात करते हैं क्षारीय पदार्थों की। मानव का जो रक्त होता है, जो कि मानव का खून होता है, उसका जो पीएच मान होता है वो सात पॉइंट चार, मतलब कि जो मानव का जो खून होता है वो भी क्षारीय होता है। समुद्री जल का पीएच मान आठ पॉइंट पाँच होता है। आंसू का जो पीएच मान होता है वो होता है सात पॉइंट चार। शैम्पू का पीएच मान सात पॉइंट जीरो से लेकर दस तक होता है। बेकिंग सोडा जिसे हम सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं, इसका जो पीएच मान होता है वो आठ पॉइंट तीन होता है। अमोनिया का पीएच मान ग्यारह होता है। चूना का पीएच मान बारह पॉइंट चार होता है। N A O H sodium hydroxide का पीएच मान चौदह होता है और ब्लीच का मान ग्यारह होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का मान बारह दस पॉइंट पाँच होता है। तो दोस्तों इस प्रकार आज हमने पीएच स्केल के बारे में पढ़ा। जाहिर है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम लिटमस पेपर के बारे में पढ़ेंगे कि लिटमस पेपर है ना, उसकी वजह से जो कोई अम्लीय विलयन है वो नीले लिटमस पर पेपर को लाल कर देता है और जो क्षार है वो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। और ये हमारे पास नीला लिटमस पेपर और लाल लिटमस पेपर दोनों हैं। अगली वीडियो में हम ये भी प्रयोग करेंगे कि इनका वास्तव में कलर परिवर्तन कैसे होता है। फिर आने वाली video में हम ये ph strips का उपयोग करेंगे और बताएंगे कि किसी भी वस्तु का जो पीएच है वो कैसे ज्ञात करते हैं इसकी मदद से। तो इसके लिए आप हमारे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और video को लाइक भी कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ पास में जो घंटी का बटन है उसको भी ज़रूर दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि video का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल सके। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।